So hello I am back again with a new video. Sir आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं फोन के Pro Mode के बारे में, क्योंकि यार देखो आज के टाइम में मैक्सिमम लोग जो है फोन से फोटोग्राफी करते हैं, पर उसके बाद भी वो लोग अपने फोटो से सेटिस्फाई नहीं हो पाते। होंगे भी कैसे यार, क्योंकि उस फोटो में वो लोग कुछ कंट्रोल कर ही नहीं पाते सिवाय ब्राइटनेस के। पर टेंशन मत लो, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को अपने फोटो का एकदम बिल्कुल पूरा का पूरा कंट्रोल देने वाला हूँ। हम सभी के फोन में ये Pro Mode या फिर Manual mode होता है, पर हम लोग उसे यूज ही नहीं कर पाते क्योंकि यार आता ही नहीं है ना। लेकिन कोई दिक्कत नहीं, इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप लोग उसके एकदम मास्टर बन जाओगे, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोगों को उससे पूरा का पूरा इंट्रोड्यूस करवाऊंगी कैसे क्या वो सब फीचर्स जो है काम करते हैं। बिल्कुल प्रैक्टिकल यूज पर हम लोग पॉइंट टू पॉइंट उस सभी फीचर्स को देखने वाले हैं। तो चलो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और बढ़ते हैं अपन आगे। आ बजनी रही। तो Pro Mode यूज करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल का जो कैमरा एप्लीकेशन है उसको थोड़ा सा टटोलना है, उसके अंदर आपको Pro Mode मिल जाएगा। अगर आपका कोई मिड रेंज का फोन है तो उसके अंदर मिल जाएगा, फ्लैगशिप में तो आता ही है। लो बजट वाले में कुछ फोन होता है, कुछ के अंदर नहीं। और अगर आपके इसमें नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, प्ले स्टोर पर से जाओ, वहां पर से आप ओपन कैमरा ऐप डाउनलोड कर लो, उसमें आपको जो है Pro Mode या फिर Manual mode मिल जाएगा। अब चलते हैं हमारे अलग अलग फीचर्स के बिल्कुल सफर पर। सबसे पहले हमारा आता है आईएसओ। वो एक्चुअल में आपकी फोटो के अंदर लाइट को कंट्रोल करता है कि आपको फोटो में कितनी ज्यादा लाइट होनी चाहिए, कितनी कम लाइट होनी चाहिए। आईएसओ जितना कम होगा आपके फोटो में उतनी कम लाइट कैप्चर होगी, आईएसओ जितना ज्यादा होगा आपके फोटो में उतनी ज्यादा लाइट कैप्चर होगी। और ये देखना, ये थोड़ा सा आपकी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड जैसा, जिस प्रकार से आपने उसको सर पे चढ़ाया और उसके बाद वो आपकी लाइफ की ऐसी की तैसी कर गया।
इतना लाइफ खराब हो गया है, इतना लाइफ खराब हो गया है मेरा।
अगर आपने इसको सर पे चढ़ाया ना तो ये आपके फोटो की ऐसी की तैसी कर देगा, क्योंकि इसको जितना आप बढ़ाओगे उतना ही आपके फोटो के अंदर ग्रेन्स वगैरह आने चालू हो जाएंगे। इसका यूज आप तब कर सकते हो जब आपको थोड़ा सा लो लाइट कंडीशन में शॉट वगैरह लेना हो, जहां पर सफिशिएंट लाइटनिंग नहीं हो, तब आप आईएसओ को बढ़ाकर फोटो ले सकते हो, तब आपके फोटो के अंदर डेफिनेटली काफी अच्छी लाइटनिंग कैप्चर हो जाती है। एंड अगर कहीं आप ऐसे ओवर एक्सपोज एरिया में काम कर रहे हो, बिल्कुल वहां पर बहुत ज्यादा हार्श लाइटनिंग है, तो तब आप जो है इसको कम कर सकते हो। सेकंड नंबर का हमारा फीचर है शटर स्पीड। तो देखो शटर स्पीड क्या है, ये आपके कैमरे के फोटो लेने की स्पीड है। देखो मैं आपको इसको सिंपल वे में बताता हूँ, ये जो है सेकंड्स में चलती है। आप इसको जितना कम रखोगे उतने ही सेकंड में आपका जो है फोटो आएगा, और अगर आपने इसको ज्यादा रखा तो उतना ही देर तक जो आपका कैमरा का शटर है वो ऑन रहेगा एंड तब तक वो जो है फोटो खींचता रहेगा। इसका आप बहुत सारी जगह यूज कर सकते हैं, जैसे एस्ट्रल फोटोग्राफी हम लोग जब लाइट ट्रेल शूट करते हैं तब कर सकते हैं, हमारे जो हाईवे वगैरह की जो हमको लाइट ट्रेल शूट करनी होती है तब कर सकते हैं, एंड साथ ही साथ जो हमारा लाइट आर्ट वगैरह होती है या फिर लाइट पेंटिंग आप जिसको बोलते हो उसके अंदर आप इसका यूज कर सकते हो। इवन जब आपकी बहुत ज्यादा लो लाइट कंडीशन हो वहां पर अगर आपको कोई अच्छा सा फोटो लेना हो तब भी आप इसका यूज कर सकते हो। तो देखो अगर आपको कोई बहुत ज्यादा फास्ट मूविंग चीज है, बहुत ज्यादा तेज चल रही है, बिल्कुल आपके दोस्त की तरह अच्छे से फोटो लेना उसका स्टेबल, तो उसके लिए आपको शटर स्पीड को कम से कम रखना होगा। जब इसको हल्का सा बढ़ाओगे तब आप जैसे मोशन ब्लर वाले ये वाले जो आप फोटो देख रहे हो, ये मैंने one by thirty shutter speed पर लिए है। जो हमारी कार जा रही थी उसके साथ में हमारे फोन को मूव करा, वो कार तो स्टेबल आई लेकिन जो बैकग्राउंड है वो ब्लर आ गया। लाइट ट्रेल शूट करनी हो तब आपको इसको अप टू जितना आपके फोन में ना उतना बढ़ा सकते हो। ये याद रखना है जब भी आप इसको बढ़ाओ बैकग्राउंड लाइटनिंग वगैरह है वो बहुत ज्यादा कम होनी चाहिए, वरना अगर आपके बैकग्राउंड में भी लाइट हुई और यहाँ पर से लाइट पास होगी तो आपका जो फोटो है वो बहुत घटिया हो जाएगा। नंबर थ्री जो हमारा फीचर आता है वो है फोकस। फोकस क्या है? बेसिकली आपके कैमरे की फोकल लेंथ को एडजस्ट कर रहा है कि आपका सब्जेक्ट है, आपको किस चीज के ऊपर फोकस रखना है, यानी कि आपको किस चीज को अच्छे से दिखाना है और किस चीज को ब्लरी रखना है। Number four is white balance. आपके फोटो की टोन को डिसाइड करता है कि आपको उसको कूल टोन पर रखना है, वार्म टोन पर रखना है। कूल टोन पर क्या करता है, अगर आप इसको नीचे ले जाते हो तो ये आपकी फोटो में जो है थोड़ी सी ब्लू स्टोन ऐड करता जाता है। एंड अगर आप इसको बढ़ा देते हो, वार्म साइड ले जाते हो, तो आपकी जो वीडियो में थोड़ी सी ऑरेंजिश एंड येलो टोन जो ऐड हो जाती है। क्रिएटिविटी वगैरह दिखानी हो आपको, थोड़ा सा उसकी सिचुएशन को अलग दिखाना हो, बैकग्राउंड को अलग दिखाना हो, तो वहां पर आप इसका यूज कर सकते हो। तो यार नंबर फाइव वाला जो हमारा फीचर है वो बहुत कम फोन के अंदर मैंने देखा है, अभी तक तो मैंने सैमसंग के अंदर देखा, आपके फोन के अंदर है या फिर नहीं वो आप मुझे comment section में बताना। और इस फीचर का नाम है बेसिक एडजस्टमेंट। इसके अंदर हम लोग क्या है कि इसका जो कॉन्ट्रास्ट, सैचुरेशन, हाईलाइट्स और जो हमारा टिंट वगैरह है उसको कंट्रोल कर सकते हैं, जो कि बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहता है बाद में जब हम पोस्ट प्रोडक्शन के अंदर जिसको एडिट करते हैं तो वहां पर हम लोगों को इन सब के साथ छेड़छाड़ नहीं करनी पड़ती और ऑलरेडी हमारी जो चीजें हैं वो मैनुअली सेट होती है। एंड एडिटिंग से ज्यादा अगर आपको एडिटिंग के ऊपर कोई tutorial चाहिए लाइट रूम वगैरह के अंदर या कोई सी भी ऐप के अंदर, तो यार आप मुझे comment section में बताओ, मैं पूरी कोशिश करूंगा उसके अंदर आपको एक tutorial दे दूं और आप उसके भी मास्टर बन जाओ। और यहाँ पर आप देख सकते हो ये है कुछ सैंपल्स जो कि हम लोगों ने बिफोर एंड आफ्टर कंडीशन में खींचे हैं और आपको डेफिनेटली पता लग रहा होगा Pro Mode की कितनी ज्यादा वैल्यू है। तो बस यही वैल्यू मैं आप लोगों को देना चाहता था और आपको मास्टर बनाना चाहता था। आई होप आपको इस वीडियो में जितनी मैंने चीजें बताई वो सभी आपको समझ आई होगी। अगर फिर भी कोई डाउट है तो comment section खुला है, मेरा इंस्टाग्राम पेज खुला है, उसके ऊपर आप मुझे डीएम कर सकते हो। एंड यस, अगर आप कंटेंट क्रिएटर हो या फिर यूट्यूबर हो तो यार मैंने एक नई वीडियो बनाई है जो कि है वन के सब्सक्राइबर वाली, कि आप कैसे फर्स्ट वन के सब्सक्राइबर गेन कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको उसकी लिंक दिख रही होगी और डिस्क्रिप्शन में भी उसकी लिंक है। तो यार वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी तो यार इस वीडियो को एक लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो और शेयर करो अपने सभी फोटोग्राफर फ्रेंड के साथ। और हाँ, सब्सक्राइब करने के साथ साथ ना बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पे सेट कर देना, वरना अगर मैं नई ऐसी मसालेदार और इंफॉर्मेटिव वीडियो बनाई तो आप देखोगे कैसे। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Till then keep clicking.